जेन दोस्तों बंदे मातरम आज की रेट में अगर सबसे जादा आलोचना किसी क्रिकेट खिलाडी के हो रही है तो उसका नाम विराट कोहली है दरसल उन्होंने खुद अपने लिए जो एक बेंचमार सेट कर दिया है उस बेंचमार के सामने आज की रेट में विराट कोहली का प्रदशन है मतलब कदमों भी नहीं है उसके इतना बुरा प्रदशन चल रहा है कि वही लोग अब तुलना करने लगे मतलब एक सचन तंदल कर दोर था कि अगर वो तीन से चार मैचों में रन नहीं बनाते थे तो लोग यही कहने लगते थे कि यार कब से रन नहीं बनाए ठीक वही चीज विराट कोहली के साथ भी सत्तर सेंचुरी इन्होंने मारी है इस लिहाद से देखा जाए तो हर चार से पांच मैच में एक सेंचुरी विराट कोहली मारी देते थे लेकिन आज की डेट में यह आलम है यगरी तीन साल होने को आ रहा है और एक भी सेंचुरी इनके वल्ले से किसी भी फॉर्मैट में नहीं निकली और इसी लिए अब यही कयास लगाए जा रहे है विराट कोहली अब पतन की तरफ जा चुके है लेकिन जतना बड़ा खिलाडी होता है उतना ही अच्छा हो खिलाडी होता है और ऐसे खिलाडी अकसर अच्छी वापसी करते है इसी के मदे नजर रोहित शर्मा ने भी बहुत बड़ा बयान दिया था इसी बात को लेकर और अब शोय वक्तर भी विराट कोहली के सपोर्ट में सामने आया है दिन भले ही बदल रहे हो वक्त भले ही आगे बढ़ रहा हो लेकिन कुछ बातें अपनी जगे पर कायम है क्रिकेट जगट में ये मसला है विराट कोहली की फॉर्म का हर दिन कुई न कोई बयान कोहली को लेकर आ रहा है उनके आलोचना करने वालू की बी समय कमी नहीं और उनके समर्थन में उतरने वालो की भी नहीं दोनों पक्षों से जोड़दार बाते चल रही है इसमें सबसे रोचक बात ये है कि कई भारतिये दिगज कोहली को ड्रॉप करने की मांग कर रहे है तो पाकिस्तान से उनके पक्ष में समर्थन की लहर चल पड़ी है पाकिस्तानी कप्तान बावाराजम जैसे कुछ मौजुदा खिलाडियों ने तो यही किया है और अब शोईव अक्तर भी उनके अलचों को बढ़ तूट पड़े है उनका मानना है कि कोहली को ड्रॉप करने की मांग बिलकुल वेकार है पूर भारतिये कप्तान और महान और राउंडर कफल देव ने हाली में विराट कोहली को टीम से ड्रॉप करने की मांग की थी जिसके बाद से कुछ अन्य पूर भारते किर्केटरों नभी इशारों इशारों में कोहली को ड्रॉप करने की मांगी थी इसके बाद से ये बहस तेज हो चुकी है जो चर्चा कुछ वक्त पहले तक कोहली के शतक नहीं बनाने को लिकर हो रही थी वो अब उनको बाहर करने की और मुड़ चुकी है असे में कुछ पूर विदेशी खिलाडी उनके पक्ष में उतराएं विश्व के सबसे तेज गेंदबाज शोयब अक्तर ने शनिवार को अपने यूट्यूब चानल पर एक वीडियो पोस्ट किया और पूछा कि कोहली का सिर्फ एक साल अच्छा नहीं गया है तो उन्हें ड्रॉप करने की मांग आखिर कैसे होने लगी शोयब ने कहा कि मैं देख रहा हूं कि विराट कोहली पर आलोचना का इस समय पहाय तूट पड़ा है और कहा जा रहा है कि उन्हें ड्रॉप किया जाना चाहिए मुझे लोग कहते हैं कि कोहली अब खत्म है उससे कुछ नहीं हो सकता वो अब कुछ कर भी नहीं सकता ये विराट कोहली दुनिया के सबसे महान खिलाडियों में से पिछले 10 सालों में सबसे बड़ा खिलाडी बनकर अगर कोई आया है तो वो सिर्फ विराट कोहली है और उसका सिर्फ एक साल खराब हुआ है और उसमें भी उसना रन मनाया है सिर्फ सौ नहीं मनाया अचानक कैसे कह सकते हो कि कोहली को ड्रॉप कर देना चाहिए हाला कि शोयवक्तर ने कहा कि कपिल देव का अपना एक विचार है और उनको ऐसा कहने का पूरा हक है क्योंकि वो अपने आप में एक महान खिलाडी है इसके बावजूद शोयवक्तर ने कहा कि कहली जब इस दोर से बाहर आएंगे तो एक अलग खिलाडी होंगे पूर्फ पेसर ने आगे कहा कि कहली को कप्तानी और मीडिया से जुड़ी जिन्दगी को पीछे छोड़कर अब सिर्फ और सिर्फ अपनी बल्लेवाजी पर फोकस करना चाहिए कोई ड्रॉप करने की बात कह रहा है तो उस पर ध्यान देने के कोई जरूरत नहीं है यह सारी चीज़ें पार्ट और पार्सल है लाइफ के और यह सारी चीज़ें होती रहेंगे यह आपको सिर्फ और सिर्फ और भी ज़्यादा बड़ा बनाने के लिए हो रही है आपको सिर्फ इसे ध्यान में रखना है उससे बढ़कर जवाब कोई भी नहीं होता तो इसलिए फोकस बस इसी बात पर होना चाहिए कि मैदान में जाकर आखिर अपने बल्ले से कैसे अपने आलचकों को जवाब दे सकते हैं लेकिन अगर हम हाल की बात करें तो T20 टीम से उनको बाहर कर दिया गया है कहा तो यह जा रहा है कि उनको रेस्ट दिया गया है वेस्ट इंडीस के टूर से लेकिन अगर वर्ल्ड कप के टीम में कोली शामिल नहीं होते है तो कही न कहीं यही माना जाएगा कि उनको ड्रॉप किया गया कि वो समझ में नहीं आपा रहा कैसा परफॉर्म कर रहा है यह किसी के लिए भी भरूसा करने लाइक बात नहीं मेरे इस वीडियों भलात नहीं जाए हिन जाए भारत